हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एलआईसी के dhan rekha plan number 863 के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम इस प्लान के बारे में आपको इस प्लान के बेनिफिट, इस प्लान के फीचर्स, इस प्लान के पैरामीटर्स और इस प्लान को एक एग्जाम्पल द्वारा भी समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस प्लान को एलआईसी ने 13 दिसंबर 2021 में शुरुआत कर दी थी। इस पॉलिसी की खासियत यह है कि यह पॉलिसी में 100% आपको मैच्योरिटी की गारंटी दी जाती है। दोस्तों, जब भी आप इस पॉलिसी को लेंगे तो आपको ये पता रहेगा कि मैच्योरिटी पर मेरे को कितना रिटर्न मिलने वाला है। और आगे बढ़ते हैं, इस प्लान की और क्या खासियत है। दोस्तों, यह प्लान एक नॉन लिंक्ड नॉन लिंक्ड पॉलिसी है, यानी शेयर मार्केट से इसका कोई लेना देना नहीं है। और साथ ही साथ यह एक नॉन पार्टिसिपेटिंग पॉलिसी है, यानी एलआईसी के प्रॉफिट में यह पॉलिसी भाग नहीं लेती है, क्योंकि आपको पहले ही इसमें 100% मैच्योरिटी की गारंटी दे दी गई है। और आगे यह एक इंडिविजुअल पॉलिसी है, सेविंग के साथ साथ यह एक लाइफ इंश्योरेंस प्लान भी है, लाइफ इंश्योरेंस प्लान भी है और यह पॉलिसी आपको सेविंग के साथ साथ प्रोटेक्शन भी देती है। दोस्तों, अब बात करते हैं हम इस प्लान के की फीचर्स की, यानी इस प्लान के क्या-क्या खासियत है। तो दोस्तों, यह एक मनी बैक पॉलिसी है, यानी आपको इसमें मनी बैक दिया जाता है। यह एक लिमिटेड प्रीमियम पॉलिसी है, यानी जितने साल की पॉलिसी टर्म आप चूज करते हैं उससे कम समय के लिए आपको प्रीमियम का भुगतान करना होता है। और इसमें सिंगल प्रीमियम मोड भी है, यानी यदि आप इसको कई सालों के लिए प्रीमियम इसमें नहीं भरना चाहते हैं और एक बार प्रीमियम भरना चाहते हैं तो आप जो है इसमें सिंगल प्रीमियम यानी वन टाइम प्रीमियम भर के भी इस पॉलिसी को ले सकते हैं। साथ ही साथ यह जैसा कि मैंने बोला कि यह एक 100% गारंटेड मैच्योरिटी पॉलिसी है, इसमें आपको 100% मैच्योरिटी गारंटेड मिलेगी। आगे बात करते हैं, इसमें premium paid is lesser years than in maturity years, यानी जितने भी साल की आप पॉलिसी की टर्म लेते हैं उससे आपको कम समय के लिए इस पॉलिसी में प्रीमियम का भुगतान करना होता है। जैसे इस पॉलिसी में यदि आप 20 साल की टर्म लेते हैं तो आपको जो है प्रीमियम पेमेंट केवल 10 साल के लिए ही करना है। राइडर की फैसिलिटी इसमें दी गई है और इसमें आपको accidental and disability benefit rider मिल जाता है। आप अगर अपने पॉलिसी में अपने रिस्क कवर को बढ़ाना चाहते हैं तो टर्म अश्योरेंस राइडर मिल जाता है। यदि आप क्रिटिकल इलनेस राइडर चाहते हैं कि कोई गंभीर जानलेवा बीमारी से मुझे फाइनेंशियल प्रोटेक्शन मिले तो आप जो है क्रिटिकल इलनेस राइडर को भी ले सकते हैं। और आप यदि प्रीमियम वेवर बेनिफिट, बेनिफिट लेना चाहते हैं वो यह तभी मिलता है यदि आप इस पॉलिसी को बच्चों के नाम से लेते हैं। आगे बात करते हैं, इसमें आपको ऑप्शन दिए जाते हैं।
जैसे इस पॉलिसी में आपको 15 साल के प्रीमियम पेइंग टर्म है, 15 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म है और 20 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म है। मतलब प्रीमियम पेइंग मोड क्या क्या है, 10 साल है, 15 साल है, 20 साल है और सिंगल प्रीमियम पेमेंट भी है यदि आप एक बार में प्रीमियम भरना चाहते हैं। आगे बात करते हैं premium paid are exempt under section eighty C। जो भी प्रीमियम आप हर साल फाइनेंशियल ईयर में भरेंगे उस पर आपको अंडर सेक्शन टेन टेन डी में इनकम टैक्स बेनिफिट दिया जाएगा। और साथ ही साथ जब आपकी मैच्योरिटी हो जाएगी तो अंडर सेक्शन टेन टेन डी में जो भी मैच्योरिटी मिलेगी उसमें से आपको एक रुपया भी टैक्स नहीं काटा जाएगा। आगे बात करते हैं इस पॉलिसी में पैरामीटर्स यानी एलिजिबिलिटी की। पैरामीटर्स एलिजिबिलिटी का मतलब है मापदंड कि किन शर्तों पर इस पॉलिसी को आप ले सकते हैं। तो इसमें पॉलिसी लेने के लिए मिनिमम एज की बात कर लेते हैं, मतलब मिनिमम एज एट एंट्री। दोस्तों यदि आप इस पॉलिसी को बच्चों के नाम से लेते हैं तो बच्चे को 90 दिन होना ज़रूरी है। यदि बच्चा 90 दिन कंप्लीट कर चुका है तो आप इस पॉलिसी को उसके लिए 40 दिन के लिए ले सकते हैं। और यदि आपका बच्चा 3 साल का है तो आप उसे 30 साल के लिए भी पॉलिसी को ले सकते हैं। यदि बच्चा 8 साल का है तो आप 20 साल के लिए पॉलिसी ले सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि 90 साल का बच्चा केवल 40 साल के लिए इस पॉलिसी को ले सकता है। 3 साल का बच्चा है तो वो 30 साल के लिए पॉलिसी को ले सकता है और 40 साल के लिए भी पॉलिसी को ले सकता है। और यदि बच्चा 8 साल का है तो आप इस पॉलिसी को उसके लिए 20 साल के लिए भी ले सकते हैं, 30 साल के लिए भी ले सकते हैं और 40 साल के लिए भी ले सकते हैं। आगे बात करते हैं मैक्सिमम एज एट एंट्री की। तो मैक्सिमम एज एट एंट्री क्या है? यदि कोई 60 साल का व्यक्ति है, मतलब इस पॉलिसी को 60 साल से ज़्यादा का व्यक्ति नहीं ले सकता। 60 साल अधिकतम इस पॉलिसी को लेने के लिए 60 साल मैक्सिमम एज है। यदि व्यक्ति 60 साल का है तो वह इस पॉलिसी को 20 साल के लिए ले सकता है। 50 साल का है तो वह इस पॉलिसी को 30 साल के लिए भी ले सकता है और 20 साल के लिए भी ले सकता है। और यदि पॉलिसी होल्डर 40 साल का है तो वह इस पॉलिसी को 40 साल के लिए भी ले सकता है, 30 साल के लिए भी ले सकता है और 20 साल के लिए भी ले सकता है। और यह विकल्प उसके लिए सिंगल प्रीमियम पर है, यदि वह सिंगल प्रीमियम यानी वन टाइम प्रीमियम भरता है तब। आगे क्या कंडीशन है हम देख लेते हैं। आगे है फॉर लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट, यानी वह अगर लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट विकल्प का चुनाव करता है तो वह प्रीमियम कैसे भरेगा। तो दोस्तों, यदि व्यक्ति पचपन साल का है, पचपन साल का है तो चालीस साल की पॉलिसी वह ले सकता है। पैंतालीस साल का है तो तीस साल की पॉलिसी भी ले सकता है और चालीस साल की पॉलिसी भी ले सकता है। यदि व्यक्ति पैंतीस साल का है तो वह इस पॉलिसी को बीस साल के लिए, तीस साल के लिए और चालीस साल के लिए ले सकता है। आगे बात करते हैं मैक्सिमम एज एट एंट्री की, मतलब सॉरी मैक्सिमम मैच्योरिटी एज। तो दोस्तों, मैक्सिमम मैच्योरिटी एज जो है इस पॉलिसी में अस्सी साल है। अस्सी साल में यह पॉलिसी मैच्योर हो जानी चाहिए किसी भी कंडीशन में। अस्सी साल से ऊपर पर ऊपर की एज पर यह पॉलिसी मैच्योर नहीं होती है। आगे बात बात करते हैं प्रीमियम पेमेंट मोड की। प्रीमियम पेमेंट मोड यानी आपको कितने साल के लिए प्रीमियम भरना है, प्रीमियम पेइंग मोड। तो दोस्तों, इस पॉलिसी में आपको जो है प्रीमियम पेमेंट आप ईयरली कर सकते हैं, हाफ ईयरली कर सकते हैं, क्वार्टरली कर सकते हैं, मंथली कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इस पॉलिसी में सिंगल प्रीमियम भर के भी इस पॉलिसी को ले सकते हैं, जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं। अब बात करते हैं पॉलिसी टर्म की। तो पॉलिसी पॉलिसी टर्म इस पॉलिसी इस पॉलिसी में तीन टर्म दी गई हैं। बीस साल के लिए पॉलिसी को ले सकते हैं, तीस साल के लिए इस पॉलिसी को ले सकते हैं और चालीस साल के लिए इस पॉलिसी को ले सकते हैं। बीस साल, तीस साल और चालीस साल, तीनों साल के लिए इस पॉलिसी को ले सकते हैं। और यदि आप बीस साल के लिए इस पॉलिसी को लेते हैं तो इसमें premium paying mode, premium paying term क्या है, इसको जान लेते हैं। यदि आप इस पॉलिसी में इस पॉलिसी को बीस साल के लिए लेते हैं तो आपको दस साल के लिए प्रीमियम का भुगतान करना होगा। तीस साल के लिए इस पॉलिसी को लेते हो तो पंद्रह साल के प्रीमियम का भुगतान करना होगा। चालीस साल के लिए लेते हैं तो बीस साल के प्रीमियम का भुगतान करना होगा। जैसा कि मैंने बोला था कि इसमें आधे, यदि आप टर्म लेते हैं, कोई भी टर्म लेते हैं तो आधे सालों के लिए ही प्रीमियम का भुगतान करना है। बीस के लिए दस, तीस के लिए पंद्रह और चालीस के लिए बीस साल। अब बात करते हैं कि इस पॉलिसी में आप कितने से इस पॉलिसी को की शुरुआत कर सकते हैं। तो इस पॉलिसी में जो बेसिक सम अश्योर्ड है वो है मिनिमम दो लाख, मतलब दो लाख के सम अश्योर्ड यानी बीमा से आप इस पॉलिसी को ले सकते हैं। यदि आप इसके ऊपर इस पॉलिसी को लेना चाहते हैं तो पच्चीस हज़ार के मल्टीपल में ले सकते हैं, यानी आप इस पल, इस पॉलिसी को बढ़ाना चाहते हैं तो दो लाख पच्चीस हज़ार, दो लाख पचास हज़ार, तीन लाख, चार लाख, यानी पच्चीस हज़ार का मल्टीपल होना चाहिए। आगे बात करते हैं कि यदि आपने इस पॉलिसी को ले लिया है और अगर अगर आपको बीच में पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो आपको इस पॉलिसी में लोन की फैसिलिटी दी जाती है। तो इस पॉलिसी के दो साल की प्रीमियम कंप्लीट करने के बाद, दो साल पूरे होने के बाद आप इस पॉलिसी में दो साल बाद लोन भी ले सकते हैं। और शुरुआती दौर पे लोन जो है, यदि दो साल कंप्लीट होने के बाद आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो इस पॉलिसी पर पर आपको थर्टी परसेंट टोटल डिपॉजिट का लोन मिलेगा। जैसे जैसे आपके प्रीमियम पेइंग टर्म बढ़ते जाएंगे, यानी प्रीमियम आप भुगतान करते जाएंगे, तो आपकी लोन वैल्यू भी बढ़ती जाएगी। यदि मैं बात करूं कि यदि पाँच साल के बाद आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट लोन मिल जाएगा। सात साल में करते हैं तो आपको सेवेंटी परसेंट लोन मिल जाएगा। ऐसे करते करते जितने साल आप प्रीमियम भुगतान करेंगे तो आपका लोन का वैल्यू बढ़ता ही चला जाएगा। आगे बात करेंगे इसमें लोन का इंटरेस्ट के लिए भी हम आपको बता देते हैं कि इंटरेस्ट जो है, इंटरेस्ट यदि आप लोन लेते हैं तो आपको नाइन पॉइंट फाइव परसेंट लगता है साल का। और आगे बात करते हैं कि यदि आपको किन्हीं कारणों से इस पॉलिसी को सरेंडर करना पड़े, सरेंडर करना चाहते हैं यानी पॉलिसी को कैंसिल करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, तो आप दो प्रीमियम भरने के बाद इस पॉलिसी को सरेंडर भी कर सकते हैं। लेकिन सरेंडर करना इसमें आपको लॉस दे सकता है। दोस्तों अब बात करते हैं इस प्लान के बेनिफिट की। तो बेनिफिट में ये बेनिफिट है, पहले बेनिफिट की बात करेंगे मैच्योरिटी बेनिफिट की। यदि आप इस पॉलिसी को लेते हैं तो आपको पॉलिसी के अंत में क्या मिलता है? तो दोस्तों सभी पॉलिसी में एक जैसा ही चीज़ मिलता है। पहली चीज़ मिलती है सम अश्योर्ड, यानी जितने भी सम अश्योर्ड की आपने पॉलिसी ली है ये सभी पॉलिसी में आपने देखा होगा। साथ में मिलता है एक्रूड गारंटेड एडिशन, यानी जितने भी साल की पॉलिसी ली है उसमें आपका बोनस कितना जुड़ा है। लेकिन यह पॉलिसी एक गारंटेड रिटर्न वाली पॉलिसी है, तो इसके बारे में भी हम आगे बताएंगे। तो दो चीज़ें मिलती हैं, basic sum assured plus guaranteed addition. तो एक एग्जाम्पल के बारे में द्वारा समझाने की कोशिश करूंगा। मान लीजिए आपने पाँच लाख की पॉलिसी ली है और आपने इस पॉलिसी को बीस साल के लिए लिया है, बीस साल के लिए लिया है, बीस साल की टर्म है, तो इसमें आपको मैच्योरिटी क्या मिलेगी? सम अश्योर्ड आपने लिया है पाँच लाख का, तो जो मैच्योरिटी है एम टी वाई हमको इसको लिख देते हैं, तो पाँच लाख रुपए सम अश्योर्ड मिलेगा। और हम आपको बोनस का हिसाब समझाते हैं, बोनस क्या होता है। तो दोस्तों बोनस जो होता है वो एक लाख के इंश्योरेंस पे, एक लाख के इंश्योरेंस पे लगभग लगभग चार हज़ार आठ सौ प्रति लाख सम अश्योर्ड या पाँच हज़ार प्रति लाख सम अश्योर्ड इस तरीके से मिलता है। तो यदि एक लाख हमने पाँच लाख का लिया तो एक लाख पे जो बोनस है हम करीब करीब पाँच हज़ार रुपये मान लेते हैं एक साल का, और हमने पाँच लाख का पॉलिसी लिया है तो इसको हम गुणा कर देंगे पाँच से, तो एक साल का बोनस हुआ आपका पच्चीस हज़ार, पाँच पाँच हज़ार गुणा पच्चीस, पच्चीस हज़ार। तो इसमें जो पूरे बीस साल का टर्म का जो बोनस होगा वो पाँच लाख में जोड़ दिया जाएगा। तो पाँच लाख के हिसाब से हम जोड़ लेते हैं एक साल का पच्चीस साल, सॉरी पच्चीस हज़ार जोड़ के दिखाते हैं आपको। ये एक लाख पे बोनस एक साल का पच्चीस हज़ार, राइट। तो बीस साल में कितना होगा? तो बीस साल में होगा पच्चीस हज़ार गुणा बीस, तो ये हो गया बीस, पच्चीस हज़ार गुणा बीस यानी पाँच लाख, पाँच लाख रुपए हो गया। तो आपका जो बोनस जुड़ेगा, मैं आपको दूसरे कलर में यहाँ पे बता देता हूँ, कलर चूज कर लेता हूँ, ये हरा कर लेता हूँ। तो पाँच लाख रुपए तो हो गया सम अश्योर्ड ये वाला, और साथ में जो बोनस हो गया वो हो गया पाँच लाख। तो टोटल आपको मैच्योरिटी बन गई दस लाख। लेकिन साथ में इसको एक, इसमें एक लॉयल्टी एडिशन भी, सॉरी फाइनल एडिशनल बोनस भी मिलता है, तो वो भी करीब करीबन पाँच लाख के पॉलिसी पर एक लाख या डेढ़ लाख मिलता है। तो इसमें डेढ़ लाख भी जोड़ लेंगे अगर, तो आपको करीबन करीबन जो मैच्योरिटी मिलेगी मैं आपको क्लियर करके बता देता हूँ। क्लियर करके पाँच लाख प्लस पाँच लाख प्लस डेढ़ लाख, तो करीबन करीबन अगर इस तरीके की कोई भी पॉलिसी ली जाती है तो उसमें करीबन करीबन आपको मिलता है पाँच लाख, दस लाख, ग्यारह लाख, ग्यारह लाख पचास हज़ार रुपये। ये ग्यारह लाख पचास हज़ार रुपये। तो ग्यारह लाख पचास हज़ार रुपये बीस साल के लिए कोई पॉलिसी ली है और पाँच लाख के लिए है तो मैच्योरिटी बीस साल बाद ग्यारह लाख पचास हज़ार रुपये इस तरीके से दिया जाता है। यह सभी पॉलिसी में ज़्यादातर ऐसे ही कैलकुलेट किया जाता है। लेकिन जहां हम बात कर रहे हैं LIC dhan rekha plan की, तो इसमें गारंटेड है और प्लानों में बोनस जो है वो किसी पॉलिसी में पैंतालीस रुपये होता है। मैं आपको दोबारा समझा देता हूँ, कि किस किन्हीं प्लानों में एक लाख पे वो होता है चार हज़ार पाँच सौ, किसी प्लान में वो होता है वो चार हज़ार आठ सौ होता है, किसी प्लान में वो होता है पाँच हज़ार और किसी प्लान में वो पाँच हज़ार पाँच सौ भी हो सकता है, किसी प्लान में वो होता है छः हज़ार। लेकिन यह पॉलिसी जो है इसमें गारंटेड है। मैं आपको नीचे बता देता हूँ इसमें कैसे गारंटेड है। तो मैच्योरिटी आपको कैसे मिलेगी आपको मैं पहले बता देता हूँ कि इस पॉलिसी में सम अश्योर्ड मिलेगा पाँच lakh plus accrued guaranteed bonus मिलेगा। तो इसका फर्क नहीं है कि इसमें साढ़े चार मिलेगा पाँच मिलेगा, वो फिक्स मिलेगा, पहले ही डिक्लेयर हो जाएगा। हर साल जो L I C profit declare करती है उससे आपका कोई लेना देना नहीं रहेगा। तो इसमें देखिए एक लाइन दी हुई है, guaranteed the guaranteed addition benefit is given below. तो ये क्या दिया गया है नीचे मैं बता देता हूँ आपको। देखिए गारंटेड इस तरीके से मिलेगा, ए, एक पहले पह, मतलब आपको शुरू के एक साल से, जैसे आपने 20 साल की पॉलिसी ली है, शुरू के एक साल से पाँच साल तक आपको इसमें बोनस नहीं दिया जा रहा है, लेकिन छठे साल से बीसवें साल तक, छठे साल से बीसवें साल तक आपको पचास रुपये गारंटी दिया जाएगा। इसी प्रकार यदि पॉलिसी इक्कीस साल से तीस साल है चल गई है तो पचपन रुपये गारंटी दिया जाएगा। इकतीस साल से चालीस साल चल गई है पॉलिसी तो साठ रुपये बोनस के रूप में दिया जाएगा। तो दोस्तों मैंने जो बताया था आपको वन लाख की, वन लाख पर बताया था, वन लाख पर मैंने पाँच हज़ार बताया था, लेकिन इसमें ये जो है एक हज़ार, एक हज़ार सम अश्योर्ड पे बताया गया है, एक हज़ार सम अश्योर्ड पे। तो एक हज़ार पे सीधी सी बात है, अगर पचास है, पचास है तो पाँच हज़ार मानिए, पचपन है तो पाँच हज़ार पाँच सौ और साठ है तो छः हज़ार। तो इसमें जो कैलकुलेशन आपके आगे हम आपको समझाएंगे एग्जाम्पल द्वारा कि इसमें बोनस कैसे कैलकुलेट हुआ है इसके आधार पे, इसी के आधार पे आगे बताएंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस प्लान के सर्वाइवल बेनिफिट की, यानी सर्वाइवल बेनिफिट का मतलब होता है मनी बैक। इस पॉलिसी में आपको कब कब कितना मनी बैक मिलेगा इसकी बात हम इस वीडियो में करते हैं। तो दोस्तों इस पॉलिसी में एक पर्टिकुलर परसेंटेज के हिसाब से आपको मनी बैक दिया जाता है। यदि आपने इस पॉलिसी को यदि आपने इस पॉलिसी को 40 साल के लिए लिया है तो आपको 4 बार इस पॉलिसी में मनी बैक मिलेगा। जब आपकी पॉलिसी को 20 साल होंगे तो मनी बैक मिलेगा, और 25 साल होंगे तो मनी बैक मिलेगा, 30 साल होंगे तो मनी बैक मिलेगा, और इसी प्रकार 35 साल होंगे तो मनी बैक मिलेगा। और वह मनी बैक आपको 20% मिलेगा सम अश्योर्ड का। यदि आपने 5 लाख की पॉलिसी ली है, मान लीजिए 5 लाख की पॉलिसी ली है, तो आपको 5 लाख का 20% यानी 1 लाख रुपये, 1 लाख रुपये आपको बीसवें साल, पच्चीसवें साल, तीसवें साल और पैंतीसवें साल मिलेगा और अंत में आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिल जाएगी, जैसा कि हमने आपको ऊपर एग्जाम्पल द्वारा समझाया था। हम इसको आगे नीचे एग्जाम्पल द्वारा भी समझाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों ये जो यहाँ पर एक गलत लिखा हुआ है, ये उल्टा हो गया है। ये जो है ये चालीस है, ये तीस है और ये बीस है। इसी प्रकार यदि इसको तीस साल के लिए लिया जाता है तो तीन बार मनी बैक मिलेगा, पंद्रहवें साल, बीसवें साल और पच्चीसवें साल, और वो वह मिलेगा पंद्रह percent of basic sum assured का, यानी पाँच लाख की पॉलिसी लिया तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पिचहत्तर हज़ार रुपये हर पाँच साल में मिलेंगे। इसी प्रकार यदि पॉलिसी को बीस साल के लिए लिया है, बीस साल के लिए लिया है, बीस साल के लिए पॉलिसी को लिया तो दो बार मनी बैक मिलेगा, दसवें साल मिलेगा और पंद्रहवें साल मिलेगा, और वह मिलेगा दस परसेंट सम अश्योर्ड का, यानी यदि पाँच लाख की पॉलिसी है तो दस परसेंट आप समझ लीजिए पचास हज़ार, पचास हज़ार मिलेंगे आपको दसवें साल और पंद्रहवें साल। तो दोस्तों इसमें मनी बैक आपको इस तरीके से दिया जाता है। दोस्तों अब बात करते हैं इस प्लान के डेथ बेनिफिट की। डेथ बेनिफिट का मतलब यदि कोई व्यक्ति इस पॉलिसी को लेता है और उसके बीच में डेथ हो जाती है तो उसके फैमिली को क्या फ़ायदे इस पॉलिसी से मिलते हैं। तो दोस्तों इस पॉलिसी में यह है कि आपने यदि सम अश्योर्ड के लिए, मतलब पाँच लाख के सम अश्योर्ड की पॉलिसी ली है तो आपकी फैमिली को पहले तो 125% ऑफ सम अश्योर्ड मिलेगा, यानी यदि आपने पाँच लाख का पॉलिसी लिया है तो फैमिली को छः लाख पच्चीस हज़ार तो छः लाख पच्चीस हज़ार तो आसानी से मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि इस पॉलिसी में यह है कि जितने सम अश्योर्ड की पॉलिसी ली है उसका twenty one twenty five percent sum assured मिलेगा और बाकी गारंटेड एडिशन मिलेगा, मतलब जो भी गारंटेड बोनस है वो जुड़ के मिलेगा। आगे हम एग्जाम्पल द्वारा इसकी कैलकुलेशन करके आपको बताएंगे। आगे बढ़ते हैं। हमने इस पॉलिसी में आपको बता दिया था कि इसमें आपको पहले बात कर लेते हैं, इसमें आपको सरेंडर के बारे में हमने बता देते हैं कि सरेंडर दो साल बात कर सकते हैं, लोन दो बार ले सकते हैं। तीसरा हम बात करते हैं पेड अप वैल्यू की। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि जैसे आपने 20 साल की पॉलिसी ली और आपने प्रीमियम पाँच साल ही भरी, उसके बाद किसी कारणवश आप नहीं भर पाए, तो यह पॉलिसी कैसे काम करती है उसी को बोलते हैं रिड्यूस पेड अप वैल्यू। इसको रिड्यूस पेड अप बोलते हैं या पेड अप वैल्यू बोलते हैं। तो इसके बारे में हम आपको बताते हैं। दोस्तों जैसे आपने पाँच लाख की कोई पॉलिसी ली और आपने 20 साल के लिए पॉलिसी ली थी, 10 साल प्रीमियम भरना था, यानी 20 साल पॉलिसी ली और 10 साल प्रीमियम भरना था, प्रीमियम भरना था, लेकिन आपने पेमेंट केवल 5 साल ही करी। तो इस पॉलिसी में इस पॉलिसी में अगर 5 साल के बाद आप प्रीमियम नहीं भरते हैं तो वो रिड्यूस पेडअप हो जाएगी, reduce paid up reduce paid up में आ जाएगी, आपकी पॉलिसी आनुपातिक वैल्यू में घट जाएगी, यानी आपकी आपका इंश्योरेंस भी बना रहेगा और आपको बोनस भी उसमें जुड़ता रहेगा, लेकिन आपके आनुपातिक वैल्यू में। यानी अब वैल्यू को कैसे निकालेंगे थोड़ा मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए आपने 5 लाख की पॉलिसी ली, 5 लाख की पॉलिसी ली, आपने 20 साल के लिए पॉलिसी ली थी टर्म, पेमेंट करी आपने दस, पाँच साल, सॉरी पाँच साल आपने पेमेंट करी, आपने प्रीमियम भरा केवल 5 साल, तो आपका एक तो इंश्योरेंस रहेगा, इसका फॉर्मूला है कि सम अश्योर्ड 5 लाख गुणा आपने भरा 5 साल, भरना था 10 साल, तो आप इसको कर सकते हैं, 5 से इसको काट लेंगे 2 और इसको इससे काट देंगे, ये हो जाएगा 2.5 लाख। यानी अब आपका इंश्योरेंस प्रीमियम भर ना भरने के बावजूद भी इंश्योरेंस आपका 2.5 लाख का रहेगा और 2.5 लाख के हिसाब से ही आपको मैच्योरिटी मिलेगी और बोनस भी उसी हिसाब से मिलेंगे। पेड अप का फॉर्मूला इस तरीके से है, पेड अप वैल्यू बराबर sum assured into total number of premium paid divide total number of premium to be paid. ये मैंने आपको फॉर्मूले के द्वारा ऊपर भी समझा दिया है। अब एक इस, इस प्लान को एग्जाम्पल द्वारा समझने की कोशिश करेंगे। एग्जाम्पल में हमने कुछ डाटा लिया हुआ है, हमने इस पॉलिसी में लिया है 10 लाख। सबसे पहले तो ये पॉलिसी जो है लिमिटेड प्रीमियम, मिस्टर विनोद जो है इस पॉलिसी को ले रहे हैं और लिमिटेड प्रीमियम वाला ऑप्शन चूज कर रहे हैं, जिसमें वह 10 लाख की पॉलिसी ले रहे हैं। एज उनकी अभी 30 साल है और पॉलिसी टर्म 30 साल है। और जैसा कि हमने बताया था, यदि 30 साल की पॉलिसी टर्म है तो उन्हें केवल प्रीमियम भरनी पड़ेगी 15 साल। और 2021 में पॉलिसी ली है, पहले साल का प्रीमियम उनका इतना इतना रहेगा छिहत्तर हज़ार छः सौ बयालीस और दूसरे साल या उससे आगे की प्रीमियम उनकी रहेगी कम से कम चौहत्तर हज़ार नौ सौ बयानवे। यह थोड़ा कम ज़्यादा भी हो सकती है, यदि गवर्नमेंट जो है जीएसटी का रेट कम ज़्यादा करती है तो इसमें फ्लैक्चुएशन भी हो सकता है, तो चौहत्तर हज़ार से कम ज़्यादा भी हो सकता है।
अब आगे समझने की कोशिश करते हैं कि पॉलिसी कैसे काम करती है। ये एग्जाम्पल है, ऊपर हमने आपको प्रीमियम दिखा दिया। तो as per above example policy holder need to be pay premium of rupees इतना, तो इतना पॉलिसी होल्डर को पहले साल प्रीमियम भरना है, उसके बाद बचे हुए सालों में मतलब पंद्रह साल तक या चौदह साल तक चौहत्तर हज़ार नौ सौ बयानवे रुपये भरना है, और यह भरना है पंद्रह साल तक, और पॉलिसी कंप्लीट होगी तीस साल में। तो अब जानने की कोशिश करते हैं कि मैच्योरिटी किस हिसाब से मिलेगी। तीस साल पे पॉलिसी ली थी, मैच्योरिटी होगी दो हज़ार इक्यावन में, और तब मिस्टर विनोद की जो एज होगी वो होगी साठ साल, साठ साल की होगी। उन्होंने टोटल प्रीमियम भरा ग्यारह हज़ार छब ग्यारह लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ तीस पूरे पंद्रह साल में, और उन्हें जो मैच्योरिटी मिलेगी सत्ताईस लाख पचास हज़ार रुपये विद मनी बैक, मतलब सत्ताईस लाख पचास हज़ार रुपये मनी बैक के साथ टोटल मिलेगा। आगे देखते हैं दोस्तों, आगे टेबल दिया है। अब हम आपको ये बताते हैं कि आगे टेबल कैसे आपको समझाई जाए, आपको हम समझाते हैं कैसे करेगी। जैसे ही उन्होंने दस लाख की पॉलिसी ली तो उनका इंश्योरेंस पहले दिन से पहले दिन से बारह लाख पचास हज़ार का हो गया। यदि पहले साल डेथ होती है तो विनोद की फैमिली को बारह लाख पचास हज़ार मिलेंगे। और आपको जैसा कि मैंने बताया था कि पहले पाँच साल कोई बोनस नहीं जुड़ता। देखिए इसमें पाँच साल तक कोई भी बोनस नहीं जुड़ा हुआ है, पाँच साल तक कोई बोनस नहीं है। छठे साल से बोनस हर साल जुड़ना शुरू हो गया है, जैसा आप देख पा रहे हैं ये बोनस जुड़ रहा है इसमें, तो इसकी वैल्यू बढ़ रही है, ये आप देख रहे होंगे ये जुड़ रहा है। और साथ में गारंटेड एडिशन, यही गारंटेड एडिशन है, छठे साल से मिलना शुरू हो रहा है। देखिए ये गारंटेड एडिशन है, पचास हज़ार पचास एक लाख, ये पचास हज़ार रुपये के हिसाब से पहले पाँच साल जुड़ रहा है, उस मतलब छठे साल से बीस साल तक जुड़ता रहेगा, उसके बाद चीज़ चेंज हो जाएगी और यह बढ़ जाएगा। देखिए ये बोनस जुड़ रहा है इधर, और साथ में आप देख रहे होंगे कि तीस साल के लिए पॉलिसी ली है तो मनी बैक भी मिलना शुरू हो रहा है। मनी बैक देखिए पचास डेढ़ लाख इधर मिल रहा है, फिर डेढ़ लाख इधर मिल रहा है, ये फिर डेढ़ लाख इधर मिल रहा है, डेढ़ लाख इधर मिल रहा है, और आगे जाके ये डेढ़ लाख, ये पूरा साढ़े चार लाख रुपए ये पूरा मिल चुका है। तो टोटल मैच्योरिटी लास्ट में मिलेगी कितनी, तेईस लाख रुपए मिलेंगे और साढ़े चार लाख रुपए मनी बैक के रूप में लेंगे। तो टोटल जो मैच्योरिटी है ये सत्ताईस लाख पचास हज़ार बिल्कुल गारंटेड रहेगी, ना एक रुपये कम मिलेगा इसमें, ना एक रुपये ज़्यादा मिलेगा। पॉलिसी होल्डर को पॉलिसी लेते समय पता रहेगा कि मेरी मैच्योरिटी पे कितना मिलना है। तो इस तरीके से ये पॉलिसी काम करती है। अब कंडीशन ये है, suppose if unfortunately death of policy holder happen in 2042, यानी 2042 में यदि मिस्टर विनोद की डेथ हो जाती है और उनकी एज तब रहती है इक्यावन साल, इक्यावन साल उनकी एज रहती है, उन्होंने तीस साल की एज में इस पॉलिसी को लिया था, इक्यावन साल पर उनकी डेथ हो जाती है और उन्होंने इक्यावन साल की एज तक जो एलआईसी को प्रीमियम भरा वह ग्यारह लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ तीस भरा, तो नॉमिनी को बीस लाख पचपन हज़ार रुपये डेथ केस में मिलेंगे यदि उनके हस्बैंड की डेथ हो जाती है। और यदि एक्सीडेंट से डेथ हो जाती है तो तीस लाख पचपन हज़ार रुपये मिलेंगे, क्योंकि एक्सीडेंटल में सम अश्योर्ड का डबल दिया जाता है। अब एडिशनल और इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं, एग्जांपल आपको समझा दिया है, यदि कुछ समझ में आपको कुछ डाउट है तो आप हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको समझाने की कोशिश करते हैं। रिवाइवल, यदि आपने इस पॉलिसी को लिया है और बीच में आप पॉलिसी किन्हीं कारणों से, फाइनेंशियल कंडीशन के कारण पॉलिसी का प्रीमियम नहीं भर पाए हैं, तो आप जब से आपने प्रीमियम नहीं भरी है पाँच साल के अंदर इस पॉलिसी को दोबारा चालू करवा सकते हैं। उसमें आपका बोनस वगैरह सारा आपकी पॉलिसी में दोबारा जुड़ जाएगा। लोन के बारे में हम पहले बता चुके हैं कि दो साल कंप्लीट होने के बाद और दो साल का प्रीमियम भरने के बाद आप इस पॉलिसी पे लोन ले सकते हैं। और जैसा कि हम हमने ये भी बताया था कि यदि आपकी पॉलिसी चालू है तब आप जो है इस पॉलिसी पर लोन ले रहे हैं तो 90 परसेंट सरेंडर वैल्यू का आपको मिलता है। और अगर रिड्यूस पेड अप, जैसे paid up paid up policy convert हो गई है तो 80 परसेंट आपको सरेंडर वैल्यू का लोन, सरेंडर वैल्यू का नाइन्टी एट्टी परसेंट लोन दिया जाएगा। राइडर्स के बारे में हमने बता दिया कि एक्सीडेंटल राइडर आप ले सकते हैं, टर्म राइडर ले सकते हैं, क्रिटिकल इलनेस, प्रीमियम वेवर राइडर ले सकते हैं इस पॉलिसी में। सुसाइड क्लॉज के बारे में बता देते हैं। कुछ कारणों से ये ऐसा होता है कि पॉलिसी लेने के बाद लोग जानबूझ के सुसाइड कर लेते हैं या किसी और आफत के कारण सुसाइड कर लेते हैं। तो यदि कोई व्यक्ति सुसाइड कर लेता है और एक साल से पहले कर लेता है तो टोटल प्रीमियम का 80 परसेंट ही उसके परिवार को दिया जाएगा, जिसमें जीएसटी वगैरह शामिल नहीं होगा। यानी जीएसटी हटा के जो भी प्रीमियम जमा होगा उसका 80 परसेंट ही उसके फैमिली को दिया जाएगा और क्लेम नहीं दिया जाएगा बारह महीने या एक साल के अंदर अगर सुसाइड करता है। यदि उसके बाद करता है तो फुल अमाउंट मिलता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं।
लेकिन ये जानकारी आपको दी जा रही है, ऐसा करना ज़रूरी नहीं है। दूसरा, कूलिंग ऑफ। कूलिंग ऑफ के बारे में बता देते हैं। यदि मान लीजिए किसी किसी कारण से आपने गलती से इस पॉलिसी को ले लिया है और आप इस पॉलिसी को कैंसिल करके अपना पैसा वापस लेना चाहते हैं, तो जब आपका बॉन्ड पेपर आपकी पॉलिसी हो जाती है और आपको पॉलिसी बॉन्ड आपको मिल जाता है हाथ में, उस दिन से पंद्रह दिन के अंदर आप इस पॉलिसी को कैंसिल भी करवा सकते हैं। पंद्रह दिन का आपका टाइम होता है जब भी आपको बॉन्ड पेपर मिलता है और आप इस पॉलिसी को कैंसिल करा सकते हैं। यदि आप इस पॉलिसी में बैक डेटिंग कर सकते हैं तो अवेलेबल है। उसी फाइनेंशियल ईयर में आप अप्रैल से लेकर जो जिस टाइम भी आप पॉलिसी खरीद रहे हैं उसको पीछे के डेट से कर सकते हैं। और यदि प्रपोजल फॉर्म की बात करें तो इस पॉलिसी में 300 नंबर, 340 और 360 प्रपोजल फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो, तो दोस्तों यह थी LIC dhan rekha plan 863 की जानकारी। यदि आपका कोई सवाल, सवाल या सुझाव है तो आप हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और यदि आप जानना चाहते हैं कि मेरी इस पॉलिसी में, इस विकल्प में इतने सम अश्योर्ड पे मेरी मैच्योर, मेरी प्रीमियम कितनी आएगी, मुझे कितना मिलेगा, तो आप हमें इस वीडियो में अपनी एज बताएंगे कमेंट सेक्शन में, सॉरी कमेंट सेक्शन में अपना एज बताएं, सम अश्योर्ड बताएं, पॉलिसी का टर्म बताएं कि कौन सी ले रहे हैं, बस। और इन जानकारियों के आधार पर हम आपको कमेंट में ही बता देंगे कि आपको कितना जमा करना है, मतलब आपकी कितनी प्रीमियम आएगी और कितनी मैच्योरिटी मिलेगी। तो दोस्तों आपका इस पॉलिसी, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।